गिरने दे मुझे मेरे गलत कदम पर, मैं थोड़ा टाइम लूँगा लेकिन जरूर उठूँगा, ए हालाद तु ये वहम छोड़ दे कि मैं तेरे सामने फिर से जुकूंगा, गलतियां किस व्यक्ति से नहीं होती, गलतियां सब से होती हैं, लेकिन गलतियों से जितना जल्द पास करना है, और जब तक ये पास नहीं होगा, मैं अपनी महनत करना नहीं छोड़ूँगा, ऐसे ही आपको अपनी महनत करने नहीं छोड़नी है, जो भी आपका सपना है, उसको पाए बगएर, धन्याव, दिल्ली पुलिस के फॉर्म आने वाले हैं, उस पर मैंने वीडियो डाल दी है, दो वीडियो डाली है, एक एक एक्जेक्यूटिव कॉंस्टेबल के लिए, और जो बाकी डिपार्टमेंट में दिल्ली पुलिस में फॉर्म आने वाले हैं, वो अपरेल में इसे सुरू हो जाएंगे, जो मेन वेकेंसी हैं, दिल्ली पुलिस कॉंस्टेबल की, जिसके ज़्यादा उमीदवार फॉर्म भरने वाले हैं, उसके फॉर्म जनवरी से स्टार्टोंगे, स्टुडेंट्स का कहीं सारा प्रशन था, बहुत सारे स्टुडेंट्स का ये प्रशन था कि भाईया, दिल्ली पुलिस के फॉर्म के बारे में आपने बता दिया है, उस सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा आपको सभी को, जो इस्टुडेंट न्यू भी है, उनको पता होना चाहिए, दिल्ली पुलिस का पेपर, 100 नंबर का होता है, और 1-4 इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, चार्ज इसमें सेक्शन होता है, जी एस होता है, इसमें, सेटेजी में बताऊंगा कि कैसे कैसे इसको पेपर को क्रैक करना है, 50 नंबर की इसमें सलेबस के अकॉर्डिंग आता है, जी एस, 25 नंबर की रीजिनिंग, और 15 नंबर की मैट्स, और 10 नंबर का कम्प्यूटर, ठीक है, जी एस बहुत सारे लोगों की समस्या है, और मैट्स पर जा सकते हैं, उसको देख सकते हैं, कि जी एस को कैसे अच्छा करें, मैट्स को कैसे अच्छा करें, जी एस दिल्ली पुलिस के लिए अलग पढ़नी पढ़ती है, रीजनिंग अलग पढ़नी पढ़ती है, मैट्स अलग पढ़ती है, या कंप्यूटर अलग पढ़नी पढ़ते हैं सब लोग SD, आदव, RS, अगरवाल, किरन पब्लिकेशन वगेरा वगेरा की बुक पढ़ते हैं आप ये डाउट अपने दिमाग में बिल्कुल भी ना रखें देखिए GS अगर आप UP के लिए पढ़ रहे हैं UP का पोर्शन हटा दिया जाए तो All India की GS हर पेपर में लगबग सेम आती है, दिल्ली पुलिस में भी सेम आती है, दिल्ली पुलिस का GS का लेवल भी है जो UP पुलिस का लेवल है, थोड़ा बहुत हलका उपर नीचे हो सकता है, देखिए एक बात आप अपने ध्यान में रखेजिए, अगर आप UP पुलिस की भी तहियारी कर रहे है UP पुलिस की तहियारी के बेस पर आपका दिल्ली पुलिस का एक्जाम भी क्रैक हो जाएगा, आप ऐसा ना कीजिए, बस ये उपर ये ही तो लिखा है दिल्ली पुलिस, बागी पूरा पैटन सेम है, आप कहोगे भाईया, UP पुलिस में कंप्यूटर नहीं आती, कंप्यूट UP पुलिस में मैच भी आती है, रिजनिंग भी आती है, हाँ उसमें कोश्चन जो सलेबस का पैटन है, मार्किंग, ब्ल्यूप्रिंट जो है, वो 37, 37, 37 कोश्चन का है, उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है, आप UP पुलिस की जो जीएस पढ़ रहे हो, वो पूरी कवर दिल पुलिस का एक्जाम भी क्रेक कर सकते हो, जीएस इतनी टफ नहीं आती, दोनों की जीएस लगबग सही आती है, देखो जिसकी जीएस अच्छी है, उसके अच्छा ही है, क्योंकि वो ज्यादा उसमें प्रिपरेशन कर रहा है, तो उसकी जीएस अच्छी हो नहीं पाती है, इसको रेगुलर पढ़ना पढ़ता है, मैट्स को अगर कुछ दिन नहीं पढ़ोगे तो सौल हो जाती है, लेकिन जीएस के लिए रोज एक्टिव होना चीए, पर डे एक्टिव होना चीए, इसमें आपकी करेंट भी एवलेबल है, दिल्ली पुलिस के लिए आपको करेंट और उस पर भी ध्यान देना पड़ता है, तीन से चार नंबर करेंट के आ जाते हैं इसमें, घबराने की कोई भी आवशकता नहीं है, आपकी प्रिपरेशन अगर 100% है, आप अगर अपना योगदान 100% दे रहे हैं, आप से कोई सा भी एक्जाम नहीं छूटेगा, दिल्ली प्लस टू का यूपी पुलिस का है, रीजनिंग यूपी पुलिस की तरह आएगी, मैच्स यूपी पुलिस की, कंप्यूटर और जी एस करेंट अपर, सेम टू सेम यूपी पुलिस के बेस पर आएगी, कोई धर ने की आवशकता नहीं है, इसमें त्योहार वगरा के के दिया जाए, जो बच्चे पढ़ते नहीं है, जो अनिम्पोर्टन चीज है, वो चीज उनको दिया जाए, जिससे बच्चों को टफ लगे, क्योंकि इम्पोर्टन जानकारी सब रखते हैं, और आप कहते हो भी है, इंपोर्टन इंपोर्टन टॉपिक बताईए, दिल्ली यूपी पुलिस में इस बार जो थे, वो थोड़े बढ़ गए थे, मतलब ती चार लाइन पाच छे दस लाइन में कोश्चन को पढ़ने में निकल जाता था, लेकिन यूपी पूलिस है, इसमें जो आते हैं bipolar चैन चोटे चोटे आते हैं, यूपी पुलिस में बड़े कोश आप ये ध्यान में रखी आप पूरा पेपर आप अटेंड करना है सबसे पहले यह पूर्ट ये चीज देखे़ कि आपका best subject कौन सा है आप अपने best subject की और ही चलेंगे जो भी का सबसे best subject अभी आपका सबसे पहले रة सबसे पहले reasoning attend करनी है किसी भी student को उसके बाद करनी है computer attend फिर करनी है maths को attend और फिर करनी है GS को attend क्योंकि GS में कहीं कहीं बार हम सुरुआत में हमें doubt हो जाते हैं 50-50 के doubt बन जाते हैं कहीं कहीं बार और हम महा time based starting में करते हैं और last में भी time based करते हैं इसका मतलब हमारा दिमाग भी घूम जाता है आप ऐसा क्यों नहीं कि यह direct जो सबसे आसान है reasoning को सबसे पहले कर लीजिए आपका positive बढ़ता जाता है जैसे जैसे आप score करते रहते हो आपकी mentality और strong होते जाती है और जो pressure होते हैं वो हल होने लग जाते हैं जो पिछली चीजे पुरानी चीजे वो याद आने लग जाती है जो आप भूल गए होते हो वो याद आने लग जाती है कि confidence होता है आपको अगर किसी ने confidence दिया तो आप नीचे से आस्मान को छू सकते हो यह आप ध्यान में रखिएगा सबसे पहले आपने reasoning attempt करी फिर आपने computer attempt करी और third आपने math attempt करी computer बहुत आसान आते हैं कुछ shortcut keys याद कर लीजेगा और कुछ theories होती है कुछ दिक्कत नहीं होती ठीक है तो GS देखो GS किसी के हाथ में नहीं होती GS आपके regular पढ़ने पे depend करता है रेगुलर पढ़ोगे बुक को पूरा static GS पूरा पढ़ लीजिए आपका GS portion cover हो जाएगा इस पर वीडियो भी बनाईए GS में अगर आपके कम से कम अगर दिल्ली पुलिस का exam आपको निकालना है तो GS में आप 35 नंबर लाओ हर category लाओ reasoning में सभी लोग 22 नंबर के आसपास ला सकते है 20 से 22 नंबर आ सकते है अगर आप अच्छी preparation कर रहे हो किसी भी चीज का अगर preparation कर रहे हो exam देने जा रहे हो तो 100% अपनी preparation करके ही वा जाईएगा 50% करके जाओगे और बोलोगे सेलेक्शन नहीं हुआ तो उसमें कोई भी कुछ नहीं कर सकता है ठीक है maths में भी आप 12 नंबर ला सकते हो कि इतनी tough math आती नहीं computer में भी आप 8 या 7-8 नंबर ला सकते हो इन सब को हम add करते है लगभग ये बैठता है 77 marks और पिसली बार आप कहोगे भी आ ये तो 77 ये 77 हर एक category के लिए बता रहा हूँ पिसली बार की cutoff बताईए भी ये क्या रही थी पिसली बार की cutoff बताते हैं भी आ पिसली बार की cutoff final बता रहा हूँ running की नहीं बता रहा हूँ देखिया आपकी जो physical की cutoff आई थी final जो cutoff हुई है लगबग 5 से 10 number तक की गई है general category की 10-12 number increase हुई है पिसली बार general की category की cutoff 72 रही थी वही OBC की रही थी ये male candidate की है 68 रही थी वही SC की जो रही थी ये EWS की रही थी तुमारी 62 SC की रही थी 57 ठीक है वहीं अगर हम female category की बात करते हैं पिसली बार जो रही है cutoff आपको ओगे भईया female की तो आपने बताई नहीं है तो female की भी बता दो female की general की category की cutoff जो थी आपकी 56 गई थी ठीक है और EWS की गई थी 44 वहीं OBC की गई थी 53 और SC की गई थी आपकी 45 number ठीक है इसके base पर देखो आपकी cutoff में कितना पेर बदल है पिछली बार की जितनी cutoff इस बार भी रहनी है ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा भईया आप तो पिछली बार paper हुआ है आप तो और ज़्यादा increase हो जाएगी जैसे आप यूपी पुलिस में अंदाजा लगा रहे हो आधी seat होगी नई पिछली बार की तरह ही सेम cutoff इजवार भी रहने वाली है ये number उनके हिसाब से बताया है जो लड़के देखो महनत कर रहे हैं जो इतने number लाएंगे वो तो 100% seat ले जाएंगे महनत करनी पड़ेगी दिक्कते होंगी ऐसा फलता है मिलेंगी क्या दिक्कत है भाई ऐसा फलता मिलेंगी क्या दिक्कत है बाद में मौका मिलेगा दुबारा उठना दुबारा प्रियास करना जिंदगी खतम नहीं होती है जिंदगी हमेशा चली रहती है रुकती नहीं है कभी विप्रियास करते रहना निरास सा आपको बीच बीच में मिलेंगी मुझको भी मिलती है गालिया मिलती है यार क्या हो गया सबसे मिलती है गालिया अब गालिया मिल गई तो हाथ पैट जोड़ के अपने आपको बंद करके कमरे में बंद करके कुछ मिलने वाला है नहीं मिलने वाला है हमको होसला बनाए रखना है अपने आप में होसला बनाए रखना पड़ेगा हमें किसी की आवसकता नहीं है कि आपको कोई दूसरा होसला देगा आपको आगे बढ़ना है आपको अपनी लाइफ सुधार नहीं है तो आपको अपने बारे में सोचना पड़ेगा अपनी आदतों को छोड़ना पड़ेगा गलत आदतों को अच्छी आदते अपनाना पड़ेगा अच्छी यारी दोस्ती करनी पड़ेगी आप लोगों को अग पूरी मेहनत लगन इमानदारी से अगर किसी कारिय को करेंगे आपका जो भी सपना है वो जरूर पूरा हो जाएगा मेल काप देखेंगे तो फीमेल की कट ओफ में 56 ना सकती है अब मेरी बहने और भाई इतने नमबर तो ला सकते हैं मेरी भेन 56 ला सकती है मेरी भैन 44 ला सकती है OBC की 53 ला सकती है बहुत जादा ला सकती है लेकिन उनका मनोबल गिराये रखते हैं सब लड़किया थोड़ी अपनी संगती अच्छे रखिये ठीक है आपको भी लड़कों को बीट कर सकती है उनके आसपास नंबर लाइएगा देखिए नंबर आपकी कट-off कितनी कम-कम जा है ठीक है कोई दिक्कत नहीं होने किया दिल्ली पुलिस में वह बना रखाना भोकाल सा बना रखा है दिल्ली पुलिस दिल्ली पुलिस सब हो जाएगा अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो गई